बच्चों अब लोगो कल क्या क्या मिला था खाने में ठीक जोड से बोलिए नमग रोटी तब यह नमग रोटी का है ला इस विद्याला की टीचर सबजी का पैसा खा कर बच्चों को नमग रोटी क्ला रहा है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हर मंच से कहते हैं कि पढ़ेगा यूपी तभी आगे बढ़ेगा यूपी लेकिन यूपी के प्रात्मिक विद्याला में किस तरह की धांदली हो रही है उसका जीता जाकता सबूत एक बार आप खुद अपनी आखों से देख लीजिए सिक्षा के साथ साथ भोजन देने के लिए सरकार करोणो अर्बो रुपे खर्च कर रही है लेकिन बच्चों की किसमत में लिखा है तो बस नमक रोटी ताजा मामला सामने आया है सोनभद्र के कंपोजिट विद्याले गुरेट से जहांके प्रात्मिक और उच्च माध्मिक विद्याले के बच्चों को मिड़े मील में नमक रोटी और नमक भात परोसा जाता है ग्रामिडों का आरोप है कि प्रधान और स्कूल मेनेजमेंट की कार गुजारी की बज़े से पूरा बज़ट साफ कर दिया जाता है और बच्चों के हिस्से में आता है तो बस नमक रोटी इस विद्याले में करीब 200 बच्चे पढ़ते हैं वहीं मिड़े मील के लिए 4 सिलेंडर स्कूल को दिये जाते हैं लेकिन अब यहां के एक किचिन को देख लीजिए तो आपको समझ आ जाएगा कि आखिर यहां कितनी कार गुजारी चल रही है हाला कि स्कूल प्रिशासन की ऐसी हालत देखने के बाद इलाके के लोग परेशान हो गए और खुद ही स्कूल मैनेजमेंट को सबक सिखाने की ठानी गाओं के ही कुछ यवकों ने स्कूल की हालत पर वीडियो बनाया और सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया वीडियो शोशल मीडिया पर वायरल होते ही स्कूल प्रिशासन के हाथ पैर फूल गए मामला प्रिशासन तक पहुँच गया जब हमने इस मामले को लेकर सोनभद्र के डीम चंदर वजय सिंग से बात की तो उनका कहना था कि मामले में लापरवाही हुई है बेसिक शिक्षा अधिकारी को जाच सौप दी जाएगी खबर लखे जाने तक इस मामले में प्रिशासन तीन लोगों के खिलाफ कारवाही की है देखिए हमारी जो टास्पोर्स है जितने भी इंस्पेक्शन लोग जिलस्तरी अधिकारियों से भी कराते हैं तो उसके मात्यम से मिड़े में उसकी गुनवत्ता चेक करा ही जाती है और यह सुनश्ची करने का प्रियास किया जाता है कि किसी तरह का कोई गुनवत्ता में कमी ना रहे और इसके बावजूद भी अगर कहीं पर कमी है तो फिर उसी साबस्राइब करते हैं क्योंकि सब देखा दाता है कि मेनु का निसाल नहीं बनता है इसमें यही है इसको चेकिंग कराई जाती है और इसके बावजूत अगर कहनी पर कमी इपाई जाती है तो हम लोग उसमें कारवाई करते हैं और इसमें डिस्टिक टास्कोर्स है ब्लॉक टास्कोर्स है कि सारे हमारे जिलस के लिए दिकारी हैं यह भी इंस्पेक्शन करते हैं तो जहां पर भी कमी होती है उस सीज को तुरंत उसको सुधारने का या उनको निदेश दिया जाता है तो इस तरह की कमी अगर इस तरह की झाल झाल